Hello friends, study basic 247 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में quadratic equations के कुछ सम्स करेंगे जो Sridharacharya formula के बेस पे होंगे। उससे पहले हम जानेंगे Sridharacharya formula कैसे बना, उसके हम प्रूफ देखेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों को बता दें, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे मेरे द्वारा बनाई गई ऐसे ही डेली अपडेटेड वीडियो आप लोगों को मिलती रहे और आपकी पढ़ाई कंटिन्यू रहे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना कोई लेट किए। तो देखिए Sridharacharya formula को डिराइव करते हैं। तो देखिए आपको पता होगा कि x is equal to, यानी यहाँ पे अगर हम Sridharacharya formula की बात करें तो होता है minus b plus minus under root b square minus four a c, ठीक है, अपॉन टू ए। ठीक है, अगर आप लोगों को ये नहीं पता था कि ये कैसे आता है तो आज हम सिखाएंगे आपको। देखो ये जो है quadratic इक्वेशन चल रहा है, it means a x square plus b x plus c is equal to zero से बेस्ड होगा। तो देखो a x square plus b x square b x plus c is equal to zero होता है। अगर हम इसमें इस इक्वेशन में फोर ए से मल्टीप्लाई कर दें, हर एक टर्म में फोर ए से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये यहाँ पे अगर हम फोर ए से इसको भी मल्टीप्लाई करते हैं और इधर भी हम फोर ए से मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि दोनों तरफ मल्टीप्लाई करेंगे तभी भी तभी इक्वेशन में कोई चेंज नहीं होता है। तो देखिए four a square x square plus four a b x हो जाएगा, four a b x plus four a c is equal to zero, क्योंकि यहाँ फोर ए से आप जीरो को मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो ही आएगा। तो ये चीज़ जो आ गई, इसको ये हम क्या लिख सकते हैं, देखिए देखो ये two a x two a x का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, टू ए एक्स का होल स्क्वायर, और इसको हम क्या करेंगे प्लस टू, अब यहाँ पे two into two a x into b ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, प्लस क्या लिखेंगे बी स्क्वायर। अब यहाँ पे ये इतना बी स्क्वायर, ये मैं एक्स्ट्रा ऐड कर रहा हूँ इसमें, b square minus b square कर दिया मैंने, ठीक है, क्योंकि जो मैंने प्लस बी स्क्वायर किया वही मैंने माइनस कर दिया, तो यहाँ पे बात खत्म हो गई। आगे हम देखेंगे तो प्लस फोर ए सी, वही जो यहाँ पे लिखा बचा हुआ था उसको लिख दिया इज इक्वल टू जीरो, ये हो गया। तो ये पूरा एक मैंने ये ऐसा क्यों किया, इसको मैंने एक वो परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए किया। तो देखो मैंने बना दिया, ये पूरा बन गया, तो ये हो गया आपका टू ए एक्स प्लस बी का whole square minus b square plus four a c is equal to zero, ये आपको पता चल गया, ठीक है। अब हम इसमें क्या करेंगे, अगर इसको हम फर्दर और सॉल्व करें तो हम ये लिख सकते हैं two a x plus b square is equal to b square minus four a c हो जाएगा। ये इसको अगर हम उधर भेज देते हैं, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को। ये अगर आपको पता चल गया तो देखिए यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर को क्या कर सकते हैं, यानी two a x plus b is equal to हम लिख सकते हैं यहाँ पे b square minus four a c को अंडर रूट में, ठीक है, ये हो जाएगा आपका। अब यहाँ पे प्लस बी है तो इधर भेजेंगे तो माइनस बी में हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ठीक है, और अंडर रूट है तो क्या हो गया, ये प्लस माइनस का हो गया, तो इसको फर्दर सॉल्व करोगे तो ये two a x is equal to minus b, ठीक है, minus b plus minus under root b square minus four a c. अब यहाँ पे देखिए टू ए एक्स है तो हमें सिर्फ एक्स ही तो रखना है, बाकी तो हम नीचे भेज देंगे क्योंकि एक्स की वैल्यू जानी है, तो एक्स इज इक्वल टू क्या है, यहाँ पे मल्टीप्लाई में उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा, तो minus b plus minus under root b square minus four a c by two a. तो देखिए ये आ गया फार्मूला, यही फार्मूला हम यहाँ पे देखो लिख रखे हैं, इसी का हमने डेरिवेशन दिखा दिया। अगर आप लोगों को नहीं समझ में आया है तो कमेंट में बता दीजिएगा, मैं फिर से समझा दूंगा, नहीं तो आप इसको रिवाइंड करके फिर से देख लीजिए। चलिए फिलहाल हम क्वेश्चन पे करते हैं, इससे रिलेटेड कुछ सम्स करते हैं। तो देखिए जैसा कि पहला सम दे रखा है क्या, three x square plus two x minus one is equal to zero, ये दे रखा है। हमें यहाँ पे बताया गया है कि सारे के सारे फार्मूला से यूज करना है। फार्मूला में इट मीन्स क्या, x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, इस पे हमें सॉल्व करना है। तो हम सबसे पहले इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम सारे वैल्यू लिख लेंगे। इट मीन्स क्या है, ये सारे के सारे क्या है, a x square plus b x plus c is equal to zero, इसी पे है। तो ए की वैल्यू यहाँ पे क्या है, थ्री, quadratic इक्वेशन है ना, b is equal to two and c is equal to minus one. सारी वैल्यू हमें पता चल गई, हम रख देंगे यहाँ पे। देखो माइनस बी है तो माइनस टू हो जाएगा आपका, plus minus b square under root, ठीक है, तो under root b square, b square की वैल्यू क्या हो जाएगी, यानी टू का whole square four minus four into a c, तो देखिए फोर लिख लेंगे, ए कितना है, ए की वैल्यू थ्री है, थ्री लिखेंगे, सी माइनस वन है तो माइनस वन लिख लेंगे, तो ये हो गया बाय टू ए। अब ए थ्री है तो टू थ्री जा सिक्स, ये वैल्यू आ गई। अब यहाँ पे इसको सॉल्व करिए, देखिए अंदर पहले हम अंडर रूट के सॉल्व कर लेंगे तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन आ जाएगा। तो ये नेक्स्ट क्या हो जाएगा, माइनस टू प्लस माइनस, यहाँ पे देखिए क्या है, ये अंडर रूट सिक्सटीन है तो इट मीन्स क्या लिख देते हैं एक बार, under root sixteen by six. इसको फर्दर सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा minus two plus minus four by six. एक बार अब इसको हम प्लस कर लेंगे, एक बार माइनस कर लेंगे, इस तरीके से करेंगे, ठीक है। जब ये आ जाए तो इसको एक बार प्लस कर लीजिए, जैसे ऐसे माइनस टू plus four by six that is plus two by six means one by three, एक आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। और दूसरी बार जब करोगे minus four minus two minus four by six that is minus six by six जो कि माइनस वन आ जाएगा। तो दोनों आंसर हमें पता चल गए। यहाँ से हम वो यानी फैक्टराइजेशन मेथड से हम न जानते हुए हम सीधा x की वैल्यू, यानी जब आप फैक्टराइजेशन मेथड आपका काम नहीं करता तो Sridharacharya मतलब कोई भी ऐसा quadratic इक्वेशन आ जाएगा, कुछ भी आ जाएगा, आपको इससे x की वैल्यू जरूर मिलेगी। आप फैक्टराइज में नहीं निकाल सकते हो क्योंकि वहाँ पे जब फैक्टर बनेगा तभी हो पाएगा, लेकिन यहाँ पर आप सीधे वैल्यू पुट करेंगे ए बी सी की और हमेशा आपको x का, x के रूट्स मिल जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे एक दूसरे कलर से, ठीक है, ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। तो देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, टू एक्स प्लस थ्री, ये जो वैल्यू लिखी हुई है two x plus three x plus three is equal to x plus four और एक्स प्लस टू, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हो जाएगा two x plus three x plus two is equal to जो हो जाएगा एक्स प्लस थ्री और ये आपका हो जाएगा एक्स प्लस फोर, ठीक है, ये वैल्यू आ गई यहाँ पे। इसको अब जब हम सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ पे इसको अगर मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई कराओगे तो ये two x square plus two two जा फोर एक्स, यहाँ ये थ्री एक्स, ओके, और ये जो वैल्यू आ जाएगी थ्री एक्स और ये थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा आपका, ये हो गया। इस वाले को सॉल्व करोगे, इस वाले को तो ये आ जाएगा x square plus three x plus four x plus twelve. अब दोनों को अगर हम लिखें तो देखो एक साथ अगर हम लिखें इनको तो हम लिखेंगे two x square minus x square plus seven x minus seven x और यहाँ देखिए प्लस सिक्स है, यहाँ माइनस ट्वेल्व है, इज इक्वल टू जीरो। तो ये क्या आ गया, तो देखिए यहाँ पे x square seven x seven x तो ये जीरो हो जाएगा, तो यहाँ बचेगा x square minus six is equal to zero, ठीक है, x square minus six is equal to zero. तो यहाँ पर देखिए अब हम ये Sridharacharya फार्मूला लगाएंगे, जिसमें से a की वैल्यू यहाँ हम देखें तो क्या है, a की वैल्यू वन है, b is equal to zero है। देखिए यहाँ पे x की वैल्यू है नहीं, तो इसलिए क्योंकि यहाँ पे जैसे अभी इस वाले वैल्यू है, देखो यही जनरल फॉर्म होता है, इसमें अगर हम b की वैल्यू जीरो रख दें तो x वाला पूरा टर्म गायब हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए हम ये लिखेंगे कि b is equal to zero and c is equal to minus six. अब उसी हम Sridharacharya फार्मूला पे यूज करेंगे तो देखिए माइनस बी है तो माइनस बी यानी जीरो, ठीक है, प्लस माइनस, प्लस माइनस की बात करें तो प्लस माइनस ऐसे लिख लेंगे, अंडर रूट बी स्क्वायर, अब बी स्क्वायर मतलब जीरो स्क्वायर, जीरो का square minus four into a, a कितना है वन और सिक्स, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा वन इंटू माइनस सिक्स, ठीक है, बाय टू ए। अब टू ए कितना है यानी टू आ जाएगा। अब यहाँ इसको फर्दर सॉल्व करोगे तो देखो क्या हो जाएगा, जीरो से कोई मतलब नहीं है, लेकिन लिख दिया है मैंने जीरो प्लस माइनस, यहाँ अंदर बचेगा ट्वेंटी फोर, वो भी प्लस का, ठीक है, प्लस ट्वेंटी फोर बचेगा तो उसको हम लिख सकते हैं टू रूट सिक्स, ठीक है, two root six by two ये आ जाएगा। अब यहाँ जीरो प्लस माइनस से कोई मतलब है नहीं, तो देखिए यहाँ पर जो वैल्यू आ जाएगी, आप लिख इसको कट कर सकते हो, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एक आ जाएगा plus root plus root six और एक हो जाएगा आपका माइनस रूट सिक्स, ये आपके आंसर हो जाएंगे। आपके माइंड में ये क्वेश्चन होगा कि ये ट्वेंटी फोर को हमने टू रूट सिक्स कैसे लिखा, तो देखो ऐसे करते हैं, ट्वेंटी फोर को अगर हम फैक्टराइज करें तो two into two into two into three, अब यहाँ से देखिए ये पेयर बन जा रहा है, तो ये पेयर बाहर हो जाएगा, पेयर बन गया तो बाहर हो गया, बाकी के जो है अंदर रह जाएंगे, तो टू रूट सिक्स ऐसे हमने निकाला है इसको। तो आप लोग वीडियो को पॉज करके इसको नोट कर लीजिए, क्योंकि हमें नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कराना है, तो मैं इसको इरेज करने जा रहा हूँ। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, root six x square minus four x minus two root six is equal to zero. तो यहाँ पे देखिए ए की वैल्यू क्या गिवन है, ए की वैल्यू रूट सिक्स गिवन है, बी की वैल्यू माइनस फोर गिवन है and c is equal to minus two root six given है। तो यहाँ पे हम उसी तरीके से इसको सॉल्व करेंगे b square minus four a c पे, तो मतलब minus b plus minus under root b square minus four a c by two a पे। तो देखिए यहाँ पे माइनस बी देखिए रखेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, four plus minus under root b square, तो बी स्क्वायर मतलब माइनस फोर का स्क्वायर कितना हो गया sixteen, minus four into a कितना है रूट सिक्स इंटू ये आपका माइनस टू रूट सिक्स है, ठीक है, ये वैल्यू हो जाएगी आपकी। अब यहाँ पे इसको जब फर्दर सॉल्व करोगे नीचे क्या आ जाएगा, टू ए है तो टू रूट सिक्स हो जाएगा। इसको जब फर्दर सॉल्व करोगे तो देखिए यहाँ पे ये कितना है माइनस टू रूट सिक्स और ये कितना है माइनस फोर रूट सिक्स, इसको मल्टीप्लाई कराओगे तो फोर टू जा एट हो जाएगा और ये root six root six six हो जाएगा, ठीक है, रूट सिक्स को मल्टीप्लाई करोगे रूट सिक्स से तो सिक्स आ जाएगा, तो एट सिक्स जा टोटल फोर्टी एट, तो यहाँ पर सिक्सटीन प्लस फोर्टी एट हो जाएगा क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो हम इसको लिख सकते हैं four plus minus under root sixteen plus forty eight that is sixty four by two root six, ठीक है। अब सिक्सटी फोर की वैल्यू क्या हो जाएगी एट, तो हम लिखेंगे four plus minus eight by two root six, एक बार इसको प्लस करेंगे तो four plus eight by two root six लिखेंगे, that is twelve by two root six, ठीक है, टू से इसको कैंसिल कर देंगे तो यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, इसको और फर्दर सॉल्व करोगे तो ये जो वैल्यू आ जाएगी वो रूट सिक्स आ जाएगी, ठीक है, रूट सिक्स। दूसरा अगर करेंगे तो फोर माइनस एट कितना होगा, जैसे four minus eight two root six लिखेंगे तो ये क्या आ जाएगा, फोर माइनस एट कितना है माइनस फोर हो जाएगा, minus four two root six, इसको कैंसिल आउट कर दोगे तो टू आ जाएगा। तो यहाँ पे जैसे रूट सिक्स है तो रूट सिक्स को हम क्या लिख सकते हैं, अगर हम इसको ऊपर नीचे दोनों तरफ मल्टीप्लाई करा दें तो क्या हो जाएगा minus two root six मल्टीप्लाई बाय यहाँ पे देखिए रूट सिक्स कर देते हैं, यहाँ भी रूट सिक्स से मल्टीप्लाई करा देते हैं, तो ये हो जाएगा minus two root six by six, ये कैंसिल आउट हो जाएगा इससे, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, रूट सिक्स बाय थ्री आ जाएगा, मतलब minus root six by three, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, x to power four minus two x square minus three is equal to zero. तो आपको इस क्वेश्चन को देखते हुए थोड़ा सा डाउट हुआ होगा कि quadratic इक्वेशन में इस टाइप के क्वेश्चन कैसे आ गए, सर ने तो अभी तक नहीं बताया था कि हाईएस्ट डिग्री तो टू होगी, लेकिन नहीं, इस टाइप के क्वेश्चन भी आएंगे, इसीलिए मैंने लिया है। तो इनको हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर देख सकते हैं, ये हिंट है आपका, ठीक है। इट मीन्स कि एक्स स्क्वायर वो एक्स के इक्वल है, इसको इसीलिए हम लिख देते हैं, चलो कोई टर्म हम बदल देते हैं वेरिएबल टर्म्स, एक्स स्क्वायर को हम यहाँ पर ए मान लेते हैं, ठीक है। तो इट मीन्स अब ये क्या हो गया, x square square minus two x square minus three is equal to zero को हम लिख सकते हैं a square minus three minus two minus minus two a minus three is equal to zero. अब इसको हम चलिए फैक्टराइज कर लेते हैं, तो थ्री वन जा थ्री, तो इसको हम लिखेंगे ए स्क्वायर और माइनस थ्री ए, ठीक है, plus a minus three is equal to zero. तो यहाँ पे देखिए ए कॉमन ले लेंगे, तो ए कॉमन ले लेंगे तो क्या हो जाएगा ए माइनस थ्री, और इसमें से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, प्लस वन कॉमन ले लेंगे, तो a minus three is equal to zero, ठीक है, ये वैल्यू आ जाएगी। अब यहाँ पर हमें क्या पता है कि ए माइनस थ्री और a plus one is equal to zero है, ए इज इक्वल टू ये थ्री हो जाएगा और ए हो जाएगा a is equal to minus one, ये हो जाएगा। अब ए की वैल्यू हमें पता है पहले से, एक्स स्क्वायर है, तो इसको हम अभी और फर्दर सॉल्व करेंगे। X square is equal to क्या हो जाएगा, three, x square is equal to three हो जाएगा। इट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि x की वैल्यू जो हो जाएगी वो plus minus under root three हो जाएगी। और दूसरा क्या है, x square is equal to plus one, x square is equal to sorry minus one आ जाएगा, और माइनस वन को एक्स की वैल्यू अगर हम करें तो माइनस वन नहीं हो सकता, क्योंकि रियल नंबर्स हमें रखने हैं, इमेजिनरी नहीं होंगे, क्योंकि इक्वल में ये रूट नहीं आ सकता, क्योंकि माइनस वन क्या हो गया, माइनस इस पे ये ये लग गया ऐसे ना, x is equal to plus minus under root minus one. तो इस तरीके से यानी अंडर रूट माइनस वन जो होते हैं, यानी रूट के अंदर जो अगर माइनस लगा है तो उनको हम इमेजिनरी नंबर बोलते हैं, इमेजिनरी नंबर्स। तो यहाँ पे तो इक्वल है तो सॉल्व ये नहीं होगा, यानी ये नहीं होगा, तो यही दो रूट्स बनेंगे आपके, एक प्लस का थ्री हो जाएगा रूट थ्री और एक माइनस का रूट थ्री, ये आपके आंसर हो जाएंगे, ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, solve for x using that quadratic formula, write your answer correct to two significant figures x minus one whole square minus three x plus four is equal to zero given है। तो देखिए इसमें हमें करना क्या है, सिंपल सा हमें पहले ये करेंगे कि x माइनस वन का होल स्क्वायर दे रखा है तो इसको पहले ओपन कर लेंगे। एक a square plus b square और माइनस टू ए भी होता है तो हम लिखेंगे इसको minus two x minus three x plus four is equal to zero. तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये प्लस वन है, ये प्लस फोर है तो प्लस फाइव हो जाएगा, ये माइनस फाइव एक्स हो जाएगा। तो x square minus five x और ये plus five is equal to zero. अब यहाँ पर हमें ये चीज़ पता चल गई। यहाँ से हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू यहाँ से हमें पता है, यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ पेन का। तो चलिए देखिए, ए की वैल्यू यहाँ से क्या हो गई, वन और बी माइनस फाइव और सी की वैल्यू फाइव हो जाएगी। तो चलिए उसी माइनस क्या होता है formula, minus b plus minus under root b square minus four a c by two a. तो इसी पे हम सॉल्व करेंगे तो minus b minus minus five हो जाएगा, ठीक है, plus five plus minus under root b square, और बी स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी, यानी माइनस फाइव का स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, माइनस फोर इंटू ए कितना है, ए वन है और सी फाइव है, तो ये हो जाएगा आपका, ठीक है, और नीचे बाय टू ए यानी टू आ जाएगा। तो यहाँ पे इसको देखिए फोर फाइव या ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी माइनस जाएंगे तो क्या बचेगा, तो बचेगा फाइव। तो हम लिखेंगे five plus minus under root five by two, ये हो गई। अब अंडर रूट फाइव की वैल्यू हम क्या, देखो ये आपको निकालना है, ये आपको निकालना आता होगा, अगर नहीं आता होगा तो आप बताइएगा, हम सिखा देंगे कि इस कैसे हम रूट फाइव को निकालते हैं। फिलहाल अभी हम इसकी डायरेक्ट वैल्यू लिख दे रहे हैं। तो ये रूट फाइव की वैल्यू जो होती है टू पॉइंट टू फोर हम लिखेंगे, ठीक है। तो five plus two point sorry two point two four हो गई, ठीक है। एक बार हम इसको ऐसे सॉल्व कर लेंगे और दूसरी बार माइनस में सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए five plus two point two four कितना हो गया, seven point two four by two. ये आप सॉल्व करोगे, देखिए टू से आ गया थ्री पॉइंट सिक्स टू। और दूसरा जब हम करेंगे five minus two point two four by two, तो ये फाइव में से टू पॉइंट टू फोर जाएगा तो क्या बचेगा टू पॉइंट सेवन सिक्स। इसको टू से डिवाइड करोगे तो ये क्या आएगा, देखिए टू वन जा टू और ये आपका हो जाएगा वन पॉइंट थ्री एट, ये आपका आंसर हो जाएगा वन पॉइंट थ्री एट। ये दूसरा यानी टू सिग्निफिकेंट फिगर्स तक बताना था, हमने टू सिग्निफिकेंट फिगर्स तक बता दिया, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। तो चलिए, अगर आप लोगों को आ, मेरा एक्सप्लेनेशन क्वेश्चन अगर अच्छा लगा, मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही शेयर कर दीजिएगा और बेल आइकन बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा सब्सक्राइब करने के बाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।